हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास सेवन का Geography का चैप्टर नंबर फोर, एयर। एयर जिसको हम हिंदी में हवा या वायु जो है बुलाते हैं, कहते हैं। तो आज हम एयर के बारे में पढ़ेंगे। हम सबको पता है कि हमारे चारों तरफ हवा होती है, ठीक है। हमारे चारों तरफ क्या है, हवा होती है, और उस हवा के अंदर बहुत सारी क्या है, गैसेज होती हैं। तो उसके बारे में आज हम इस चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Our earth is surrounded by a huge blanket of air. हमारा जो अर्थ है वो किससे घिरा हुआ है, एक बहुत बड़े ब्लैंकेट से। और वो ब्लैंकेट किस चीज़ का है, हवा का है, जिसको क्या कहा जाता है, एटमॉस्फेयर कहा जाता है, ठीक है, called atmosphere. All living beings on this earth depend on the atmosphere for their survival. देखो, जितने भी इंसान जो धरती पे रहते हैं, जो सांस लेते हैं, चाहे वो इंसान हो, जानवर हो या पेड़ पौधे हो, तो किस पे डिपेंड करते हैं सब, एटमॉस्फेयर पे, हवा पे डिपेंड करते हैं। It provide us the air we breathe and protects us from the harmful effects of the sun's rays. अब जो एटमॉस्फेयर है ये क्या करता है, हमें सांस लेने के लिए एयर देता है, ठीक है, एयर प्रोवाइड करता है। And protect, protect us from the, और जो हार्मफुल रेज जो आती हैं सन से, उनसे भी हमें बचाता है। Without this blanket the protection we, we would be baked alive by the heat on the sun during day and get frozen during night. देखो, अगर ये एटमॉस्फेयर नहीं होगा, वी विदाउट दिस ब्लैंकेट, अगर ये एटमॉस्फेयर का ब्लैंकेट नहीं होगा तो वो हम प्रोटेक्ट, हमें प्रोटेक्शन कैसे मिलेगी, वी वुड बी बेक्ड। अगर ये एटमॉस्फेयर का ब्लैंकेट नहीं होगा तो जो सूरज से आने वाली जो कुछ ऐसी किरणें होती हैं जिसके अंदर बहुत ज़्यादा जो क्या है, जो हीट होता है ना, वो हम उससे क्या होगा, जल जाएँगे, मतलब कि बेक हो जाएँगे, हम जी नहीं पाएँगे, हम उससे जल जाएँगे दिन के समय में। और अगर एटमॉस्फेयर नहीं होगा और रात को इतनी ठंड हो जाएगी कि हम जम जाएँगे। So it is this mass of air that has made the temperature on the earth liveable. इसलिए जो ये मास ऑफ द एयर है, ये वह वायु राशि है जिसने पृथ्वी में जो तापमान है, जो टेम्परेचर है, वो ऐसा रखा हुआ है कि नॉर्मल रहे, कि हम दिन में जले भी नहीं और रात को हम फ्रोज़न मतलब ठंड से जमे भी नहीं। तो इसलिए जो ये एटमॉस्फेयर है, यानी कि जो हमारे चारों तरफ जो हवा है, ये बहुत ही ज़रूरी है जीने के लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखो, यहाँ पे दे रखा है कॉम्पोजिशन ऑफ द एटमॉस्फेयर, यानी कि जो एटमॉस्फेयर है उसके अंदर क्या है, गैसेज हैं, बहुत सारी हवा है, हवा हवा मतलब बहुत सारी उसके अंदर, एयर के अंदर क्या है, बहुत सारी गैसेज है। अब कौन सी गैस कितनी और कौन सी गैस क्या काम करती है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो पहले हम ये देख लेते हैं। देखो, ये हमारी पूरी की पूरी क्या है, अर्थ है।
ठीक है, तो इस अर्थ के ऊपर बहुत सारी गैसेज हैं। कौन कौन सी गैसेज है पहले हम यहाँ देख लेते हैं। Do you know that the air we take is life, breathing is the actually a maximum of many gases. जो सांस हम लेते हैं वो बहुत सारी जो गैसेज होती है उसका क्या होता है, एक मिश्रण होता है, मतलब बहुत सारी गैसेज होती है मिक्स होती है। जो देखो जब हमारे चारों तरफ बहुत सारी गैसेज हैं तो वो सारी ही गैसेज हमारे तर अंदर ही जाती होंगी, ठीक है। तो अगर हम सांस ले रहे हैं तो सभी गैसेज अंदर जाती होंगी, तो बहुत सारी गैसेज का मिक्सचर जो है जब हम सांस लेते हैं तो अंदर जाता है, जैसे nitrogen, oxygen are two gases which make up the bulk of the atmosphere. लेकिन जो सबसे ज़्यादा जो एटमॉस्फेयर जिन गैसेज से बनता है वो एक है नाइट्रोजन और दूसरा है oxygen. Carbon dioxide, helium, ozone, argon and the hydrogen are the found in lesser quantity. और ये जो सारी गैसेज है, कार्बन डाइऑक्साइड है, हीलियम है, ओजोन है, ये सारी बहुत कम क्वांटिटी में है। इस ये देखो यहाँ पे हमें यही दिखाया गया है, ये जो हमारी अर्थ है, अब इस अर्थ के ऊपर ये देखो ये पूरा का पूरा जो हिस्सा है, ये पूरा पार्ट आप जो देख रहे हो ये सारा का सारा नाइट्रोजन है, यानी कि 78% जो है वो अर्थ के ऊपर नाइट्रोजन है, ठीक है। मतलब उसकी जो हवा है, एयर जो है उसके अंदर, जो हमारे चारों तरफ एटमॉस्फेयर है उसके अंदर 78% जो है वो नाइट्रोजन है। जब 78% नाइट्रोजन, it means वो हमारे अंदर भी जाती होगी। ऑक्सीजन कितना है, 21% जो हम लेते हैं। इसके अलावा जो है कार्बन डाइऑक्साइड सिर्फ 0.03% है और जो आर्गन है 0.93% है और जो बाकी की जितनी भी गैसेस हैं वो सब मिलाकर 0.04% है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे apart from these gases tiny dust, अब गैसेस के अलावा ना कुछ डस्ट पार्टिकल्स भी होते हैं हमारे एटमॉस्फेयर में, ठीक है। ऑल्सो प्रेजेंट द एयर, यानी कि हवा के अंदर कुछ डस्ट पार्टिकल्स भी होते हैं। The pie chart give us you percentage different. अब हमें इस पाई चार्ट से ना गैसेस का या हवा का कह लो, हमें एक पता चल गया कि कौन सी गैस कितनी होती है। Nitrogen is the most plentiful gas, nitrogen सबसे ज़्यादा होती है इन द एयर, हवा के अंदर। When we inhale we take some amount of nitrogen. जब हम सांस अंदर की तरफ लेते हैं तो कुछ अमाउंट नाइट्रोजन भी हमारे अंदर चला जाता है लंग्स में, and exhale it. But plants need nitrogen for their survive. देखो जब हमारे अंदर नाइट्रोजन जाता है तो हमारे लंग्स इस तरीके से बने हुए हैं कि वो जो है सिर्फ ऑक्सीजन को ही हमारी बॉडी के अंदर जो काम होता है वही करता है। ऑक्सीजन ही हमारी बॉडी के अंदर देखो जाता है, नाइट्रोजन भी है साथ में ऑक्सीजन भी जाता है, लेकिन नाइट्रोजन हमारी अंदर जो है वो काम नहीं करता जो हमारे अंदर ऑक्सीजन, यानी कि हमारे लंग्स इस तरीके से बने हुए हैं जो सिर्फ ऑक्सीजन को ही रिसीव करते हैं हमारे अंदर, ठीक है। बट लेकिन जो प्लांट्स हैं नीड नाइट्रोजन, प्लांट्स को नाइट्रोजन भी चाहिए फॉर देयर सर्वाइवल, जीने के लिए। They can not take, they can not take nitrogen directly from the air. अब वो डायरेक्ट डायरेक्टली जो है वो एटमॉस्फेयर से या हवा में से नाइट्रोजन डायरेक्टली नहीं ले पाते, ठीक है। ये हम यहाँ तक पढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक यहाँ पे बताना चाहूँगी।
थोड़ा सा कौन सी गैस के बारे में, कार्बन डाई गैस के बारे में। जो कार्बन डाई गैस है हमारे यहाँ पे, जो कि हमने देखा था सिर्फ zero point zero three percent है, ठीक है। तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्साइड है ये हमारे लिए क्या काम कर रही है, क्यों ज़रूरी है ये। Carbon dioxide is released in the atmosphere creates a greenhouse effect by the trapping the heat radiated from earth. अब जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये हमारे एटमॉस्फेयर में फैलकर अर्थ के ऊपर क्या करती है, एक विकृत ऊष्मा, यानी कि जो जो ऐसी रे, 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 रेडियस आती हैं जो कि अर्थ के ऊपर आने से उसको रोकती हैं, ठीक है। Effect by the trapping the heat radiate जो आती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड जो है उस उन रेडिएट्स को रोकती है, अर्थ पे नहीं आने देती, ठीक है। It is therefore called green house, इसलिए जो कार्बन डाइऑक्साइड को जो है वो ग्रीन हाउस गैस भी कहा जाता है। And without it the earth would have been too cold to live. अगर कार्बन डाई गैस नहीं होगी, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होगी, तो जो हमारी अर्थ है वो इतनी ज़्यादा ठंडी हो जाएगी कि हम उसके ऊपर रह भी नहीं सकते। However, when it, when its le- level in the atmosphere increased due to the factory smoke or car fumes, the heat radiant increase of the temperature of the earth. और क्या है कि जब हमारी आ, हमारे जो अर्थ के ऊपर जो फैक्ट्रीज़ हैं, जो कारों के धुएँ हैं, ये क्या कर रहे हैं, ये एटमॉस्फेयर के आ, जो इंक्रीज एटमॉस्फेयर में क्या इंक्रीज़ कर रहे हैं, इंक्रीज़ क्या हो रहा है एटमॉस्फेयर में, फैक्ट्री स्मोक के कारण कार फ्यूम के हीट रेडिएंट जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है हमारी अर्थ के ऊपर, जो उसका टेम्परेचर है वो इंक्रीज़ हो रहा है, जिसको हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, ठीक है। This rise in temperature cause the snow coldest part. अब इतना ज़्यादा जब टेम्परेचर हो जाएगा, जब हीट इतनी ज़्यादा हमारी अर्थ के ऊपर हो जाएगी, तो क्या होगा कि जो ग्लेशियर्स वगैरह जो होते हैं, जो बर्फ़ के पहाड़ होते हैं, वो सब मेल्ट हो जाएंगे, और उनके मेल्ट होने से क्या होगा, जो सी का लेवल है वो बढ़ जाएगा, और सी का लेवल बढ़ने से क्या है, बाढ़ आने के जो हैं वो चांसेस हो जाते हैं। तो क्या हो रहा है, there may be there may be drastic changes in the climate of the place leading of the extinction of the some plants and animal in the long run. अब इससे क्या हो सकता है कि इसकी वजह से बहुत सारे जो पौधे हैं, प्लांट्स हैं, जो एनिमल्स हैं, वो क्या हो सकते हैं, वो ख़त्म हो सकते हैं, लुप्त हो सकते हैं। इसका मतलब हमारी जो अर्थ के लिए वो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बहुत ज़रूरी है, लेकिन जब जो हमारी अर्थ पे हम आजकल जो एसी चलाते हैं, जो हमारे घर में रेफ्रिजरेटर्स हैं, वो तो इसमें नहीं लिखा, लेकिन इसके साथ साथ जो पॉल्यूशन है उसकी वजह से क्या हो रहा है कि जो जो नॉर्मल हमारे अर्थ के ऊपर एक टेम्परेचर बना हुआ था कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से, वो क्या हो रहा है, अनबैलेंस हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे अब जो है ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग बहुत बढ़ रही है। तो यहाँ पर जो हम पढ़ रहे थे वो हम पढ़ रहे थे नाइट्रोजन के बारे में कि जो प्लांट्स हैं विदा नाइट्रोजन के बिना सर्वाइव नहीं कर सकते। Bacteria that live in the soil and roots of the some plants that take nitrogen from air and change its form so that plants can use it.
अब जो प्लांट्स हैं डायरेक्ट तो नाइट्रोजन को यूज़ नहीं कर सकते, तो वो क्या करते हैं, वो दे लिव इन द, वो जो बैक्टीरिया, कुछ ऐसे जो बैक्टीरिया होते हैं जो मिट्टी के अंदर एंड जो जड़ों के अंदर, रूट्स के अंदर, जो पौधों की रूट्स और जड़ों में पाए जाते हैं, जो उनके बैक्टीरिया होते हैं किसमें, सॉइल में और रूट में, वहाँ से जो है टेक नाइट्रोजन, वहाँ से वो नाइट्रोजन लेती है फ्रॉम द एयर, हवा के ज़रिए, and change its from so that plant can use, और उसको फिर वो बदल देती है ताकि प्लांट प्लांट्स उसको यूज़ कर सके। Oxygen is the second most plentiful gas. Oxygen भी काफ़ी ज़्यादा है अर्थ के ऊपर। ह्यूमन और एनिमल जो हैं, एनिमल्स जो हैं वो ऑक्सीजन लेते हैं हवा में से एंड दे ब्रीथ, सांस लेते हैं। Green plant produce oxygen, green green plant जो है वो ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करते हैं। जब वो फोटोसिंथेसिस करते हैं, जब वो खाना बनाते हैं अपना, उस समय पे वो जो है ऑक्सीजन को क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। इन दिस वे, इस तरीके से जो ऑक्सीजन है contain in the air remain constant, इससे जो हमारी हवा में है वो क्या क्या रहती है, एक ऑक्सीजन रहती है जितनी हमें ज़रूरत है। If we cut trees, अगर हम ट्रीज़ को काट देंगे तो ये जो बैलेंस है वो हमारा डिस्टर्ब हो जाएगा। ठीक है, अब कार्बन डाइऑक्साइड जो हमने ऊपर पढ़ा था, जो कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट गैस है। ग्रीन प्लांट यूज़ और कार्बन डाइऑक्साइड, अब ग्रीन प्लांट्स को कार्बन डाइऑक्साइड भी वो यूज़ करते हैं अपना खाना बनाने के लिए और ऑक्सीजन को रिलीज़ करने के लिए। Human and animal release carbon dioxide, human जो हैं, इंसान जो हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करते हैं और जो है आ, हाँ, इंसान और जानवर जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करते हैं। The amount of carbon dioxide release by the human and animal seen be equal to amount the use by plant which make perfect balance. यानी कि जितना ऑक्सीजन वो प्लांट्स रिलीज़ करते हैं उतना ही कार्बन डाइऑक्साइड जो है ह्यूमन और एनिमल रिलीज़ करते हैं और वो कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं प्लांट्स और ऑक्सीजन को छोड़ देते हैं। और हम क्या करते हैं, हम ऑक्सीजन ले लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ देते हैं, तो इससे क्या एक बैलेंस बना रहता है। However the balance is upset by burning fuel, लेकिन ये जो बैलेंस है कैसे अपसेट हो सकता है, जब ये ईंधन जलता है, जैसे कि पेट्रोल है, डीजल है, ये सब चीज़ें जब चलती है, कोल है, ऑयल है, तो इससे क्या होता है, बैलेंस अपसेट हो जाएगा। They add billions of tons of carbon dioxide into the atmosphere each year. अभी जो इतना ज़्यादा फ्यूल, कोल और ऑयल जो जला यूज़ किया जाता है, इसको जलाया जाता है, इससे क्या होता है कि ये इसके थ्रू जो है कार्बन डाइऑक्साइड कितनी जो है बढ़ जाती है, बिलियंस ऑफ टन्स जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड हर साल एटमॉस्फेयर में वो ऐड हो जाती है, जिसके रिजल्ट पे क्या होता है, इंक्रीज वैल्यू, ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड होने से हमारे जो वेदर और क्लाइमेट पे क्या है असर पड़ता है।
ठीक है? अब हम पढ़ते हैं स्ट्रक्चर ऑफ द एटमॉस्फेयर. देखो एटमॉस्फेयर में कुछ जो है लेयर्स हैं, ये आपने पहले भी सिक्स क्लास में भी रीड किया होगा या उसको समझा होगा। देखो ट्रोपोस्फेयर होती है, स्ट्रेटोस्फेयर होती है, मेसोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एक्सोस्फेयर होती है। अब जो ट्रोपोस्फेयर लेयर होती है, यहाँ से हम समझ लेते हैं, जो अर्थ के सबसे पहली जो लेयर होती है अर्थ के बाद, वो होती है ट्रोपोस्फेयर, ठीक है, जिसके अंदर हमारे जो क्लाउड्स होते हैं, जिसमें रेन होती है और जो बिजली वगैरह आप देखते हो कड़कती है, वो सब ट्रोपोस्फेयर में होती है। उसके बाद हमारी आती है स्ट्रेटोस्फेयर, जो कि जिसमें हमारा एरोप्लेन वगैरह जो है वो चलता है और जिसमें ओजोन लेयर होती है। उसके बाद हमारी आती है स्ट्रेटोस्फेयर, उसके बाद मेसोस्फेयर और उसके बाद आती है हमारी यहाँ पे थर्मोस्फेयर, एक्सोस्फेयर। अब हम इसको पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं ट्रोपोस्फेयर, जो हमारी अर्थ के बाद जो है पहली लेयर है, first layer. This layer is the most important layer of the atmosphere. ये जो लेयर है वो सबसे बहुत ही इंपॉर्टेंट लेयर होती है अर्थ के ऊपर, एटमॉस्फेयर के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट लेयर है। Its average height is thirteen kilometre. इसकी जो हाइट होती है ना अर्थ से थर्टीन किलोमीटर होती है। The air we breathe exist here the almost the weather phenomena like rainfall, fog, hailstorm. चाहे बारिश हो, चाहे ओले पड़े या फॉग हो, वो सब इसी लेयर के अंदर होता है जो थर्टीन किलोमीटर अबव होती है। उसके बाद आता है स्ट्रेटोस्फेयर, अबव द ट्रोपोस्फेयर. अब ये जो लेयर होती है ट्रोपोस्फेयर से ऊपर होती है, ठीक है। Lies the stratosphere is extend up the height, इसकी जो हाइट होती है फिफ्टी किलोमीटर होती है। It's the layer of the almost free from the cloud. यहाँ इसमें कोई क्लाउड्स वगैरह नहीं होते, कोई वेदर फिनोमिना नहीं होता, तो ये बिल्कुल फ्री होती है। लेकिन इसमें क्या होता है, एरोप्लेन चलता है, फ्लाई करता है इस लेयर के अंदर। One important feature is the stratosphere is that the contain the layer of ozone gas की जो है यहाँ पे लेयर होती है किसमें, स्ट्रेटोस्फेयर में। We have just learn how it is protect us from the harmful effect by the sun rays. हमने जो है इसमें भी पढ़ा है कि किस तरीके से जो हमारी वो सन रेज से हमें इफेक्ट से ओजोन लेयर बचाती है। मेसोस्फेयर उसके बाद की लेयर है, थर्ड लेयर है। इसमें क्या होता है, it lies above the stratosphere. ये हमारी कहाँ पड़ती है, स्ट्रेटोस्फेयर के बाद आती है। इट एक्सटेंड, इसकी जो हाइट है थर्टी किलोमीटर है और जितने भी मीट्रॉइड्स वगैरह बर्न होते हैं वो इसी एयर के अंदर होते हैं। जो भी एंटर करते हैं वो सारे मीट्रॉइड्स जो हैं वो देखो यहाँ पे देखो जितने भी मीट्रॉइड्स हैं यहाँ पे आके वो बर्न हो जाते हैं। उसके बाद आता है थर्मोस्फेयर। थर्मोस्फेयर का जो टेम्परेचर है rise very rapidly with the increase height, क्योंकि इसकी हाइट इतनी बढ़ जाती है कि टेम्परेचर भी बढ़ जाता है। इतनी ऊंचाई है तो टेम्परेचर इसमें बढ़ जाता है। Ionosphere is the part of the layer. It extend between 80 to 40 kilometre जो इसकी जो लेंथ होती है, गैप होता है। This layer help into the radio transmission. अब जितनी भी देखो ये रेडियो की जो ट्रांसमिशन होती है वो सबसे ऊपर वाली जो लेयर है एक्सोस्फेयर से नीचे वाली, उसमें ये रेडियो की जितनी भी ट्रांसमिटिंग होती हैं वो उसी में होती हैं। The earth reflected back to the earth by this air. और जो यहाँ से रेडिएशन जाती है वहाँ से बैक होके जो वापस अर्थ के ऊपर आती है इस लेयर से टच होके।
उसके बाद आ जाता है सबसे ऊपर की जो लास्ट लेयर है, अपर मोस्ट लेयर जो है वो है हमारी एटमॉस्फेयर के अंदर एक्सोस्फीयर, जिसको एक्सोस्फीयर के से नाम से जाना जाता है। ये जो लेयर है बहुत ही थिन एयर लेयर के अंदर बहुत ही वेरी थिन एयर, बहुत ही कम जिसे कहो पतली हवा या बहुत कम हवा होती है और बड़ी लाइट गैसेज होती हैं जैसे कि हीलियम और hydrogen into the space from the air. ठीक है, इसमें बहुत हीलियम और हाइड्रोजन जैसी गैसें जो हैं वो होती हैं वहाँ पर एक्सोस्फीयर में। तो यहाँ पे जो सारा इसको आप देखना कि किस तरीके से सारी एक के बाद जो भी आपकी है पहले ट्रोपोस्फीयर आपको सब लर्न करने की एक के बाद एक कौन सी जो है वो लेयर आती है और हर लेयर के अंदर कितना जो है वो उसमें किलोमीटर बता रखा है। उसके बाद हम पढ़ लेते हैं वेदर एंड क्लाइमेट। वेदर और क्लाइमेट में क्या फ़र्क होता है हम इसमें देखते हैं। Is it going to rain today, क्या आज बारिश होगी? Will it be bright the sunny today, क्या आज दिन साफ होगा और धूप निकलेगी? How many times have we heard this from the anxious cricket fan, anxious cricket fan spec calculating the fate of a one day match. अब ये हम कभी सोचते हैं पता नहीं आज बारिश होगी, क्या आज बारिश होगी, आज का दिन साफ होगा, धूप निकलेगी कि नहीं निकलेगी। कितनी बार हमें जो है ये जो क्रिकेट के जो बहुत चाहने वाले हैं उनके मुंह से हमने ये बातें जो हैं कि सुनते हैं कि फ्यूचर में अनुमान लगाते हुए उनको हमने उनको सुना है। If we imagine our body to be a radio and the mind is speaker, अगर इफ़ हम यदि हम कल्पना करें कि जो हमारा शरीर एक रेडियो है और जो हमारा माइंड है एक स्पीकर है, तो weather is something the weather is something the fiddles with the control knobs. Weather is hour to hour, day to day condition to the atmosphere. A hot or humid weather may make one irritable. यहाँ पे देखो जो अगर हम ये मान लेते हैं कि हमारा जो शरीर एक रेडियो है और हमारा जो माइंड एक स्पीकर है, तो मौसम वेदर, मौसम वह है जो जिसके लगातार नियंत्रण, जिसके नियंत्रण बटनों से छेड़छाड़ करता रहता है। मतलब मौसम क्या है जो कि छेड़छाड़, उसमें क्या है वो चेंजेस आते रहते हैं। अब मौसम के जो है वो एटमॉस्फेयर की हर एक घंटे और हर एक दिन की स्थिति होती है। ठीक है, मौसम क्या है हमारा हर दिन के बारे में जो बताता है कि आज का मौसम क्या होगा, क्या आज बारिश होगी, क्या आज दिन साफ होगा, क्या आज धूप निकलेगी। तो ये क्या है, हर दिन का अगर हम बात करें तो वो हमारा वेदर होता है। कई बार हम गूगल पे भी सर्च करते हैं ना कि आज का वेदर कैसा होगा, कल का वेदर कैसा होगा, या अब तो दस दिन का वेदर भी दिखाता है गूगल कि आने वाले दस दिन का वेदर कैसा होगा। तो वो क्या होता है, हर दिन की स्थिति जो हमें बताता है।
A pleasant breezy weather may make a one cheerful and even plan on outing. कई बार हम देखते हैं कि अच्छा वेदर आने आज है या कल होगा, अगर हम सर्च करें या देखते हैं कि आज का वेदर बहुत अच्छा, तो हम बाहर जाने का जो एक प्लान बना लेते हैं, आउटिंग का एक प्लान बना लेते हैं, ठीक है। तो बहुत ही हमें क्या देता है, ये आनंद देता है। Weather can change dramatically from day to day. अब जो वेदर है वो ड्रामेटिकली मतलब नाटकीय रूप से दिन प्रतिदिन बदलता रहता है। Of a place for long period time represent the climate of the place. और जो बहुत लंबे समय तक जो एवरेज वेदर कंडीशन जो होता है वो बहुत लॉन्ग पीरियड तक अगर रहता है तो वो हमारा क्या बन जाता है, वो उसको हम बोलते हैं वो क्लाइमेट होता है, ठीक है। उस जगह का वो क्लाइमेट अगर एक जैसा वेदर बहुत लंबे टाइम तक अगर रहता है, एवरेज वेदर जो है कंडीशन जो है फॉर अ लॉन्ग पीरियड किसी भी जगह पे, तो वो क्या है, क्या रिप्रेजेंट करता है, क्लाइमेट ऑफ अ प्लेस, उस जगह का। नाउ डू यू अंडरस्टैंड, अब आप समझ गए होंगे why we have daily weather forecast, कि हम जो है डेली वेदर फोरकास्ट क्यों जो है वो करते हैं। अब हम पढ़ते हैं टेम्परेचर। टेम्परेचर क्या होता है, जिसको हम हिंदी में तापमान कहते हैं। जब सर्दी होती है तब भी हमारा जो टेम्परेचर है वो चेंज होता रहता है, गर्मियों में भी हमारा जो टेम्परेचर है वो चेंज होता रहता है, ठीक है। अगर हमारा समर सीजन चल रहा है तो उसमें भी जैसे कि मैक्सिमम हमारा 45 तक जो टेम्परेचर जाता है, तो कई बार वो हमारा 42, 40, तो उसमें भी क्या है वो चेंजेस आते रहते हैं। ऐसे ही विंटर में होता है। The temperature you feel every day is the temperature of the atmosphere. जो भी टेम्परेचर आप फील करते हैं रोज़ जाना, वो एटमॉस्फेयर का तापमान होता है। द डिग्री ऑफ हॉटनेस, गर्मी की जो एक डिग्री होती है और जो ठंड की एक डिग्री होती है, जिसको कि हम टेम्परेचर के नाम से जानते हैं। The temperature of the atmosphere change not only between day and night. Temperature सिर्फ रात दिन में नहीं बदलता, ये हमारे सीजन्स में भी बदलता है, सीजन्स टू सीजन। समर में जब गर्मी होती है, देन जो समर है आर हॉटर देन विंटर. जो समर है वो क्या होता है, गर्म होता है विंटर से, विंटर के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो वो गर्म होता है summer. An important factor that influence that distribution of the temperature is an insolation and in insolation insolation. अब जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है इन्फ्लुएंस, जो इन्फ्लुएंस मतलब जो प्रभाव डालता है the distribution of temperature, temperature का जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसको क्या है, उस टेम्परेचर ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो हमारा एक क्या है, इंसुलेशन है, यानी कि आपतन जिसको हिंदी में बोलते हैं। Insolation is the incoming solar energy in intercepted by the earth. अब जो इंसुलेशन होता है वो जो सूर्य से आने वाली जो एनर्जी होता है जिसे पृथ्वी रोक लेती है, उसे हम इंसुलेशन कहते हैं। The amount of insolation decrease from the equator towards the poles, therefore temperature decrease in the same manner. अब जो हमारा इंसुलेशन होता है, यानी कि जो सूर्य, इंसुलेशन मतलब जो सूर्य, सूर्य की जो गर्मी है, सूर्य ताप जो होता है उसकी जो मात्रा में जो हमारा The amount of insulation क्या होता है, डिक्रीज हो जाता है from the equator toward the poles. अब जो इक्वेटर, जो, जो इक्वेटर होता है हमारे अर्थ के ऊपर, वहाँ पे वो क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। इसलिए therefore the temperature of decrease in the same manner, इसलिए जो तापमान है उसी तरीके से जो है वो डिक्रीज होता है। ठीक है, नाउ डू यू अंडरस्टैंड, अब आप समझ गए कि why poles are covered with snow, की जो पोल्स होते हैं वो क्या हैं, बर्फ़ से क्यों ढके रहते हैं, क्योंकि वहाँ पर इतनी सूरज की रोशनी जो है वो नहीं पहुँच पाती है। If the earth temperature rise too high, अगर अर्थ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो it would become too warm, तो वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगी from some crops, for some crops to grow. ठीक है, तो अगर इसका जो बढ़ जाएगा तो जो कुछ फसलें हैं वो नहीं उग पाएगी अगर टेम्परेचर इतना ज़्यादा हाई हो जाएगा तो। Temperature in cities is much higher than the village, और जो शहरों का टेम्परेचर है गाँव के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग ज़्यादा होता है। The concrete the metals building, अब वो जिस जिन घरों में रहते हैं वो कॉन्क्रीट की बनी हुई हैं या मेटल्स की, या उन बिल्डिंग में ये सब काम हुए होते हैं, और रोड भी जो हैं जो कॉन्क्रीट के बने होते हैं उनसे भी जो है हीट निकलती है दिन में। This heat is release during the night, और रात के समय जो है वो हीट क्या होती है, रिलीज होती है। Also the crowded high rise, जो अब यहाँ पे क्या है, शहरों में क्या होता है कि जो uh, बहुत सारे जो लोग यहाँ पे रहते हैं और काफ़ी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स में रहते हैं सिटीज़ में, जो trap the warm air thus raise the temperature of the city. अब जो यहाँ के शहरों में भीड़ वाली ऊँचे वाली बिल्डिंगों में गर्म वायु को रोक लेती हैं, जो इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनी हुई हैं वो एयर को रोक लेती है, जिससे टेम्परेचर जो है वो बढ़ जाता है। अब हम पढ़ेंगे air pressure. You will be surprised to know that air above us presses us with a great force on our body. आपको ये जान के बहुत हैरानी होगी, जो हवा है वो हमारे शरीर के ऊपर क्या करती है, एक प्रेशर, यानी कि हवा जो है हमें क्या करती है, प्रेस करती है विद अ ग्रेट फोर्स, एक ग्रेट फोर्स के साथ हमें प्रेस करती है एयर हमारे शरीर के ऊपर। However we don't feel even feel it, लेकिन हमें क्या होता है, हम इसको महसूस नहीं करते, हम इसको फील नहीं करते। दिस इज़ बिकॉज, क्यों नहीं फील करते, the air presses us from all direction, क्योंकि जो हवा होती है जो हम प्रेस करती है वो हमें चारों दिशाओं से करती है, ऑल डायरेक्शन से। And our body exert a counter pressure, लेकिन जो हमारा शरीर, हमारी जो बॉडी होती है वो उसके ऑपोजिट यानी कि विपरीत जो है उसके ऊपर प्रेशर लगाती है। Air pressure is defined as the pressure exerted by the weight of air on the earth's surface. As we go up the layers of atmosphere, the pressure falls rapidly. The air pressure is highest at sea level and decrease with height horizontally. The distribution of air pressure is influenced by the temperature of air at given place. In areas where temperature is high, the air gets heated and rises. This creates as, uh, creates a low pressure area. Low pressure is associated with cloudy, uh, skies and wet weather.
एयर प्रेशर is defined. अब जो हवा है, जो पृथ्वी की जो लेयर है, अब air pressure is defined as pressure exerted by the weight of air on the earth surface. अब जो पृथ्वी की जो सरफेस है, अर्थ की जो सरफेस है, वो हवा के ऊपर जो है, हवा जो है उसके ऊपर एक काफ़ी ज़्यादा क्या देती है, प्रेशर देती है। ठीक है, किसके ऊपर? अर्थ की लेयर के ऊपर। वायु जो है उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है एयर प्रेशर। ठीक है, एयर प्रेशर उसको कहा जाता है जो हवा प्रेशर करती है अर्थ पे, उसकी अर्थ सरफेस पे। लेकिन as we go up layer, जैसे जैसे जो लेयर्स ऊपर की तरफ एटमॉस्फेयर में जाती है, वो क्या होती है, धीरे धीरे प्रेशर जो उसका जो है वो कम होता जाता है। The air pressure is highest sea level, लेकिन जो सबसे ज़्यादा प्रेशर होता है एयर का वो होता है सी लेवल पे। और and decrease with height horizontally and distribution of air pressure is influenced by temperature of air given place. अब सबसे ज़्यादा जो प्रेशर इसका होता है वो होता है सीज पे, समुद्रों पे, और ऊंचाई पर जाने से क्या होता है, ये धीरे धीरे घटता जाता है। जो एयर प्रेशर होता है ये किसी भी जगह पर जो एयर होती है उसके उसके जो टेम्परेचर से उसको इन्फ्लुएंस करता है। उसके मतलब किसी भी जगह का जो टेम्परेचर होता है, हवा जो उस पर क्या करता है, उस पर इन्फ्लुएंस प्रभाव डालता है। ज़्यादा तापमान वाली जगहों पे जो एयर होती है वो गर्म होकर ऊपर जाती है और निम्न दाब जगहों पे जो है वो बनता है। जो लो प्रेशर जो होता है, low pressure, low pressure is associated with cloudy sky and wet weather. और जो लो प्रेशर होता है वो क्या होता है, वहाँ पर uh, क्या होता है, क्लाउडी क्लाउडी स्काई जो है वो, और जो उसके साथ साथ जो वेट वेदर उसके साथ ही वो जुड़ा होता है। जहाँ पे लो प्रेशर होता है वहाँ पे क्लाउडी वेदर भी होता है, क्लाउडी स्काई भी होता है, और साथ में वहाँ पे क्या होता है, एक वेट वेदर भी वहाँ पर होता है। कहाँ पे? जहाँ पे लो प्रेशर होता है। In areas having low temperature, Jin area में टेम्परेचर कम होता है वहाँ पे क्या होती है, ठंड होती है। इट इज़ देयरफॉर, ये क्यों होता है, इट इज़ देयरफॉर हैवी, क्योंकि वो भारी होती है। Heavy air skins and creates a high pressure area. अब जो हैवी एयर जो होती है वो क्या होती है, हैवी एयर जो है वो क्या करती है, वहाँ पर वहाँ पे हाई प्रेशर जो है, हाई प्रेशर बनाती है। High pressure is associated with clear and sunny sky. और जहाँ पे हैवी हाई प्रेशर होता है वहाँ पे क्या होता है, एकदम क्लियर और सनी स्काई होता है, बिल्कुल साफ होता है। लेकिन जहाँ पे लो प्रेशर होता है, हमने वहाँ पे क्या देखा था, वहाँ पे ज़्यादातर क्लाउडी रहता है और वहाँ का जो मौसम है वो भी वेट रहता है। ठीक है, लेकिन जहाँ पे हाई होता है वहाँ पे एकदम मौसम साफ रहता है। The air always moves from high pressure areas to low pressure area. जो हवा है हमेशा कैसे मूव करती है, हाई प्रेशर एरिया से लो प्रेशर एरिया की तरफ जो है वो हमेशा मूव करती है। ठीक है, उसके बाद हम पढ़ेंगे विंड।
विंड पढ़ते हैं। The movement of air from high pressure area to low pressure area is called wind. जो हवा है, जो एयर है, वो हाई प्रेशर एरिया से जब लो प्रेशर एरिया की तरफ जाते हैं तो उसको हम विंड कहते हैं। विंड मतलब जो पवन जो होती है उस वो। You can see wind at work at is blow dry leaves down the pavement of uproot trees during the storm. Sometimes when the winds blow gently, you can even see it blowing away smoke or fine dust. अब जो हवा होती है, पवन मतलब विंड क्या होती है, जो हवा हमारे जो हम फील करते हैं ना, जो महसूस करते हैं हवा को, जब वो चलती है तो हमें फील होती है, तो वो विंड होती है, ठीक है। एक होता है एयर। एयर के अंदर क्या होती है, जो हमारे चारों तरफ एयर होती है उसके अंदर गैसेज होती हैं, जो हमारे चारों तरफ जो एटमॉस्फेयर होता है, ठीक है। और जो विंड होती है, जो वो हवा जो हम महसूस करते हैं उसको हम पवन कहते हैं, ठीक है। अब ये क्या है, जब वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर जाती है तो वो विंड होती है। और हम विंड को, you can see wind, हम क्या करते हैं, विंड को देख सकते हैं। कैसे देख सकते हैं? जब हवा चलती है, जब विंड ब्लो करती है तो जो सूखी पत्तियाँ हैं वो ज़मीन पे गिर जाती हैं, ठीक है, पेड़ों से वो उनको जो है वो उखाड़ देती है। कभी-कभी जब विंड जो है वो स्लो धीरे-धीरे बहती है तब आप इसे बहुत ही छोटे-छोटे जो डस्ट के जो पार्टिकल्स होते हैं, महीन धूल या फिर धुएँ को उड़ते हुए आप देखते हैं। At times wind can be so strong that it's difficult to walk against. You must have experience it is not easy to hold an umbrella on a windy day. Think of some other examples when strong winds have created problems for you. और जब कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी जो हवा इतनी तेज़ चलती है कि उसके जो ऑपोजिट डायरेक्शन में चलना भी हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। आपने ये जो है फील किया होगा कि जब तेज़ हवा में जो क्या होता है, अम्ब्रेला लेके चलना आसान नहीं है। तो इसी में हमें बताया गया कि जैसे कि winds can be broadly divided in three types. हवा को तीन चीज़ों में जो है, तीन मुख्यतः जो है इनको तीन प्रकारों में जो है वो डिवाइड किया गया है। कौन कौन से तीन है इसके अंदर? सबसे पहले है इसमें परमानेंट विंड्स, जो बिल्कुल हमेशा के लिए होती है, जो स्थायी पवनें होती हैं। The trade winds, westerlies and S, देखो ये वेस्टराइल्स एंड एस जो ईस्टराइल्स हैं are the permanent winds. These blow contain constantly throughout the year in a particular direction. अब जो ये हवाएं होती हैं वो वेस्ट, अब इनकी वेस्ट मतलब वेस्टराइज मतलब जो पश्चिमी, पश्चिम से लेके पूर्व की ओर जो हवाएं हैं वो स्थानीय पवनें हैं, परमानेंट है, क्योंकि ये पूरा साल जो है एक ही डायरेक्शन में चलती रहती हैं, इसलिए इनको परमानेंट विंड्स कहते हैं। अब सीजनल विंड्स कौन सी होती हैं? These wind change their direction in different season, for the example monsoon in India. अब जो सीजनल विंड्स हैं, ये जो हवाएँ होती हैं ये सीज़न के हिसाब से इन, इनकी जो डायरेक्शन है वो चेंज होती रहती है, जैसे कि इंडिया के अंदर जब जो मानसून होता है तब। उसके बाद लोकल विंड्स कौन सी होती हैं? <coughs> These blow only during a particular period of the day और year in a small area. अब ये जो होती हैं कि किसी पर्टिकुलर डे ऑफ पीरियड या फिर किसी पर्टिकुलर ईयर साल के अंदर ही जो है ये चलती हैं। फॉर एग्जांपल किसी छोटे एरिया के अंदर, फॉर एग्जांपल जैसे land of sea breeze, do you do you recall the hot and dry local wind the northern plains of India, it is called loo. ठीक है, अब जैसे कि हमारे यहाँ पे भी क्या होता है, जब गर्मियाँ होती हैं इंडिया के अंदर, गर्मियों में क्या होता है, लू चलती है, जून के महीने में लू चलती है ना, तो क्या है वो एक कुछ ही दिन ऐसे आते हैं साल के अंदर या कुछ ही टाइम पीरियड ऐसा होता है कि जब वो लू चलती है, पूरा साल नहीं चलती। ठीक है, एक पंद्रह दिन या बीस दिन इतना ही जो है उसका पीरियड होता है, तो वो हमारे लिए क्या हो गई, लोकल विंड हो गई। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं नीचे यहाँ पर moisturiser. When when water evaporate from land and different water bodies, जब पानी जो है वो इवेपोरेट होता है ज़मीन से या अलग अलग वाटर बॉडीज से, अगर जब वो पानी इवेपोरेट होता है तब वो क्या हो जाता है, इट बिकम वाटर वेपर बन जाता है। ठीक है, यानी कि वो जल वाष्प बन जाता है। Moisturiser is the air at any time is known as humidity. जो हमारे हवा के एयर के अंदर जो मॉइस्चराइज़र होती है, जो नमी होती है, वो क्या जानी जाती है, ह्यूमिडिटी के नाम से जो है वो जानी जाती है। ठीक है, when the air is full of water vapour we call it's a humid humid day. जब जो हमारा एयर है वो पूरा वाटर वेपर से भरा हुआ होता है तो उसको हम ह्यूमिड डे बोलते हैं। कि हम कई बार बोलते हैं ना आज बहुत ह्यूमिडिटी है, आज का दिन बहुत ह्यूमिडिटी वाला है, तो यानी कि हमारा जो आसपास का जो एयर है वो किससे फुल हुआ पड़ा है, वाटर वेपर से। As the air gets warmer, जब हवा गर्म होती है, एयर गर्म होती है, तो its capacity on hold the water vapour increase. तो वो क्या करती है, उसके अंदर ज़्यादा कैपेसिटी होती है पानी को, वाटर वेपर को होल्ड करने की, तो वो बढ़ जाती है। And so it become more and more humid. उससे क्या होता है, ह्यूमिडिटी जो है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। ऑन अ ह्यूमिड डे, जब ह्यूमिड डे होता है तो जो कपड़े होते हैं उनको सुखाने में भी बहुत टाइम लगता है, और जो हमारा स्वेट होता है, पसीना, उसको भी जो है our body does not evaporate easily, तो वो भी जल्दी इवेपोरेट नहीं हो पाता है, making us feel very uncomfortable, और हमें बहुत अनकम्फर्टेबल फील होता है। आपने देखा ना कि जब रेनी सीज़न के बाद में जो आता है, पहले हमारा जो समर आएगा, समर के बाद जो हमारा रेनी सीज़न आता है, उसके बाद आपने देखा ना कि बहुत ह्यूमिडिटी हो जाती है हमारे जो आसपास का जो एटमॉस्फेयर होता है बहुत ह्यूमिडिटी वाला हो जाता है। क्योंकि क्या होता है कि उन दिनों बहुत बारिश आती है और जो हमारा जो जो एयर है उसने बहुत ज़्यादा जो वाटर वेपर जो है उसको उसको होल्ड किया होता है, जिसकी वजह से उनके, उसके बाद में क्या हो जाता है, ह्यूमिडिटी हमारे जो दिनों में है वो बढ़ जाती है, ठीक है। When the water vapour rise, जैसे जैसे वाटर वेपर बढ़ता जाता है, इट स्टार्ट्स कूलिंग. जैसे जैसे वाटर वेपर ऊपर की तरफ जाता जाता है तो ठंड बढ़नी शुरू हो जाती है। देखो पहले गर्मी होती है, उसके बाद जब रेनी सीजन आता है, उसके बाद ह्यूमिडिटी डेज आते हैं, फिर उसके बाद हमारी क्या आ जाती है, विंटर आनी शुरू हो जाती है। तो जैसे जैसे वाटर वेपर राइजेज होता है तो स्टार्ट कूलिंग, ठंडा हो जाता है। The water vapour condense causing formation droplets of water. अब जो वाटर वेपर जो जब कंडेंस होता है तो वो एक वजह होती है किस चीज़ की, ड्रॉपलेट्स ऑफ पानी की बूंदों की। अब clouds are just mass of such as water droplet. अब क्लाउड होता क्या है, क्लाउड क्या है, सिर्फ एक पानी की बूंदें जो हैं उसके अंदर बहुत सारी पानी की बूंदें होती है, बहुत सारा पानी होता है, उसी से क्लाउड बनता है। जब ये पानी की बूंदें बहुत ज़्यादा, बहुत हैवी हो जाता है तो उसके बाद क्या होता है, फिर वो नीचे की तरफ रेन के रेन के थ्रू जो है वो नीचे की तरफ आ जाता है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, when these droplets of water become too heavy to float in the in air then they come down as precipitation. Jet planes जो होते हैं, जो हवा के अंदर जो स्काई में उड़ते हैं, वाइट आपने देखा होगा उसके पीछे कुछ वाइट वाइट जो है वो छोड़ते जाते हैं पीछे की तरफ, तो वो क्या है, the moisture of their engine, वो उनके इंजन का क्या है, वो इंजन कंडेंसेंस, वो उनका मॉइस्चर है। We see trails of this condensation moisture for some time. हम देखते हैं कि वो जो पीछे जो छोड़ जाता है वो थोड़ी देर के लिए हमें दिखता है, उसके बाद वो हमें नहीं दिखता। Some time and when there is no air movement to disturb it. Precipitation that comes down to the earth in liquid form. अब जो प्रिसिपिटेशन होता है ये क्या करता है, जो बादलों में बहुत ज़्यादा पानी भर जाता है तो ये क्या करता है, फिर ये पानी जो है नीचे अर्थ के ऊपर बारिश के रूप में लिक्विड जो है वो नीचे की तरफ बहना जो है या कह सकते हो गिरना शुरू हो जाता है। Most of the ground water comes from rain water. बहुत सारा जो ग्राउंड वाटर है वो कहाँ से आता है, जो बारिश का पानी होता है वहीं से आता है। प्लांट्स हेल्प प्रिजर्व वाटर. अब जो प्लांट्स होते हैं वो भी वाटर को प्रिजर्व करने में मदद करते हैं। When trees on hill sides are cut, rain water flow down and bare mountains and can cause flooding of low lying areas. अब जो ऊंचे ऊंचे पहाड़ों के ऊपर क्या करते हैं कि ये जो पेड़ वेड़ काट देते हैं तो उससे क्या होता है कि जो पानी जो है बहुत तेज़ी से नीचे की तरफ जो है पहाड़ों से जो है माउंटेन से नीचे की तरफ जो है वो आना शुरू हो जाता है, क्योंकि जो पेड़ है वो क्या करते हैं, एक उनको रोकने का भी काम करते हैं। लेकिन जब पेड़ कट जाएंगे तो बड़ी तेज़ी से flow down to bare mountains and can cause the, इसकी वजह से क्या हो सकता है, उन जगहों पर बाढ़ आ जाती है या आ सकती है। On the basis of the On the basis of mechanism there are three type of rainfall. अब अगर हम देखें कि मैकेनिज्म या कि क्रियाविधि के आधार पर अगर हम देखें तो तीन तरह के रेनफॉल्स होते हैं। कौन कौन से होते हैं? द कन्वेंशनल रेनफॉल, उसके बाद होता है orographic rainfall and the cyclonic rainfall. ये तीन तरह के यहाँ पे रेनफॉल्स जो हैं वो बताए गए हैं। लास्ट में हमें यहाँ बोल, बोल बताया गया है rainfall is a very important, जो बारिश है हमारे लिए बहुत ज़रूरी है for to survive the plants and animal, जानवरों के लिए भी और, अ, प्लांट्स के लिए। इट ब्रिंग्स फ्रेश वाटर, क्योंकि ये जो है एक बिल्कुल फ्रेश वाटर लेके आते हैं अर्थ सरफेस के ऊपर। इफ़ रेनफॉल इज़ लेस, अगर रेनफॉल बारिश कम होगी तो water, uh, scarcity and draw, drought occur. अगर बारिश कम होगी तो जैसे कि बाढ़, अ, बाढ़ कह रही हूँ, सूखा पड़ सकता है और पानी की कमी हो सकती है। On the other hand if, if it's a more flood take, अगर ये ज़्यादा होगा तो फिर बाढ़ आ सकती है। तो हमारा चैप्टर रीडिंग कंप्लीट हो जाता है। अब हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स। क्वेश्चन आंसर्स की नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, साथ में हम करेंगे इसका बुक वर्क सारा का सारा। तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके हमारी सभी वीडियोस चेक कर सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.